Hello everyone, I am Riddhi, you are watching Sky Is The Limit. So दो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आपको आज इस वीडियो में देना है। एक तो हम लोगों का गवर्नर में आज जो आप बोल सकते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस था 16/7/2020 को, तो वहाँ पे क्या बोला गया आप लोगों के एग्जामिनेशन के बारे में या फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस पे क्या बोला गया वो हम लोग इन डिटेल्स जानेंगे। और उसके साथ ugc की तरफ से एक आप बोल सकते हैं चीज़ बोला गया है जो कि हर एक स्टूडेंट को जानना चाहिए। दो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आज आपको इस वीडियो में मिलेगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखना और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास पे जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा देना ताकि आपको इस चैनल रिलेटेड हर एक अपडेट टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए सबसे पहले ये जान लेते हैं कि हम लोगों का जो गवर्नर है वेस्ट बंगाल का जयदीप धनखड़ सर, उन्होंने क्या बोला है, उसके बाद ugc से क्या बोला गया वो हम लोग स्क्रीन में जाएंगे और ugc से क्या बोला गया हम लोग जानेंगे। देखिए जयदीप धनखड़ आज का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वहाँ पे यही बोले हैं कि वीसीज के बारे में कि 15 जुलाई पे जो आप बोल सकते हैं, आप बोल सकते हैं जो वर्चुअल कॉन्फ्रेंस था वहाँ पे अटेंड नहीं किए थे, क्यों नहीं किए तो उसके ऊपर ही बहुत सारा चीज़ बोला जा रहा था और वीसी से भी आंसर दिया गया है कि क्यों वो लोग अटेंड नहीं कर पाए, तो उसके बारे में मेनली बोला गया है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं बोला गया है। वो आप बोल सकते हैं आपको फ्यूचर में पता चलेगा, अगर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या फिर फिर से कोई आप बोल सकते हैं मीटिंग हो आपको पता चलेगा। पर अभी के लिए आप जो जो university students हैं वो ये फिक्स रख सकते हैं कि आप लोगों का जो एग्जामिनेशन पहले बोला गया था जिस मॉडलिटी फॉलो करके 80% 20% वही अभी फॉलो किया जाएगा और जो इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स हैं वो अभी के लिए प्रमोटेड हो चुके हैं। फ्यूचर में अगर ugc guideline आप बोल सकते हैं फॉलो किया जाए, क्योंकि ugc guideline में कहीं पे भी ये नहीं बोला गया है कि इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स का एग्जाम मार्च होगा, ना प्रीवियस गाइडलाइन में ना नया गाइडलाइन में, क्योंकि नया गाइडलाइन में भी यही बोला गया था for intermediate students previous guideline will be followed, मतलब प्रीवियस गाइडलाइन में मार्च का बात नहीं बोला गया था। तो अभी चांस बहुत ही कम है इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स का भी एग्जाम होने का, मैक्सिमम चांस है कि आप लोगों को पास्ट परफॉर्मेंस देख के नंबर दे दिया जाएगा, पर अभी के लिए वो कंफर्म नहीं है। अभी के लिए आप प्रमोटेड है, आपको कुछ दिनों के अंदर पता चल जाएगा आप लोगों के लिए क्या होगा। और फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए 80-20 बेसिस पे ही अभी कैलकुलेट होगा, फ्यूचर में आपको बोला जाएगा कि आप लोगों के लिए क्या होगा। अभी आपका यूनिवर्सिटी जो बोल रहा है वही फॉलो कीजिए। अब चलिए ugc से क्या बोला गया वो हम लोग जान लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बोला गया है ugc के तरफ से, तो चलिए वो जान लेते हैं। अब चलिए ugc से एग्जाम के रिलेटेड क्या बोला गया है हम लोग वन बाय वन जान लेते हैं। आप देख सकते हैं ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये आया था लाइव मिंट पे। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, ugc share status report on university exams. तो चलिए क्या बोला गया वन बाय वन जान लेते हैं। The University Grant Commission today announced that it has received responses from 640 universities, मतलब 640 universities on the issue of holding exams amid the COVID-19 pandemic. Universities were approached to inform the status of conduct the examination Response received for 640 universities. Out of these, 454 have either conducted the examination or planning to conduct. वहाँ पे और भी क्या बोला जा रहा है, 177 universities are yet to decide on conduct of examination, UGC said. मतलब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि ये एमिड कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक सिचुएशन में जो जो रेस्पॉन्स टोटल 640 यूनिवर्सिटी से मिला है, वहाँ पे 454 यूनिवर्सिटीज़ ये बोले हैं आइदर वो लोग एग्ज़ाम ले चुके हैं और वो लोग एग्ज़ाम लेने के लिए प्लान कर रहे हैं। वहाँ पे 177 ऐसे यूनिवर्सिटीज़ है टोटल 640 के अंदर जो बोल रहे हैं अभी तक कंफर्म नहीं है एग्ज़ाम लेने के लिए, जो कि यहाँ पे क्लियरली बोला गया है। In case of 27 private universities which were established during 2019-20 to till date, the first batch is yet to become eligible for final examination, it said. On July 6, the UGC has issued revised exam guidelines mandating to hold final examination in college and universities by the end of September, stating that the academic credibility, career opportunities and future progress of students were linked to exams, जो कि आप लोगों को पता है। यहाँ पे और भी बोला गया है, earlier this week the Delhi High Court asked the center, UGC and Delhi University to relay to a plea challenging the guidelines making it mandatory for colleges to conduct final year examination by September end in view of COVID-19 pandemic. सिर्फ दिल्ली में नहीं, बहुत सारे ऐसे हाई कोर्ट्स है, Delhi high courts, Madras high courts, Punjab high courts, आप बोल सकते हैं हरियाणा हाई कोर्ट्स, और एक दो सब्सक्राइबर्स बोल रहे थे कि हैदराबाद में भी सेम ही हुआ है। तो ये सब जो जगह है यहाँ पे कंटिन्यूअस स्टूडेंट लोग आप बोल सकते हैं कंप्लेन कर रहे हैं ugc के गाइडलाइन के खिलाफ। वहाँ पे ये बोला जा रहा है कि इस टाइम के अंदर एग्जाम लेना ठीक नहीं होगा। और वहाँ पे ugc आज क्या अनाउंस कर रहे हैं, ugc ये बोल रहे हैं कि टोटल 640 जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनसे रिस्पॉन्स मिला है इस टाइम पे एग्जाम कॉन्डक्ट करने के लिए क्या क्या ठीक रहेगा, उनमें से 454 जो यूनिवर्सिटीज़ है वो ऑलरेडी एग्री कर चुके हैं ugc के गाइडलाइन के साथ, और वो बोल चुके हैं आइदर वो लोग एग्जाम ले चुके हैं या फिर प्लान कर रहे हैं एग्जाम लेने का। और जहां पे 177 640 के अंदर यूनिवर्सिटीज़ है जो लोग ये बोल रहे हैं कि इस टाइम के अंदर एग्जाम लेना क्या ठीक रहेगा, और ये टू डिसाइड मतलब वो लोग अभी तक डिसीजन नहीं ले पाए, डिसीजन ले रहे हैं कि क्या करेंगे। तो यहाँ तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि अभी तक ugc की तरफ से कोई भी चेंज किया नहीं गया है, अभी तक टोटल क्या हुआ है आज के ugc से बोला गया है, मैंने आपको बता दिया इन डिटेल्स पे। अब चलिए एक और भी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बोला गया है जो कि है मुंबई, मतलब जो आप बोल सकते हैं महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र के जो higher education and technical minister है मनीष सिसोदिया, वो एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट किए हैं। वहाँ पे क्या बोला गया है हम लोग जान लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं मनीष सिसोदिया ट्वीट करके क्या बोले हैं, there is a lot more to education than passing one exam, जो कि डेफिनेटली सही बोल रहे हैं। This is a time to stand with our students not against them. यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है कि आज इंडियन एक्सप्रेस जो है, इंडियन एक्सप्रेस के साथ वो बात किए हैं और वहाँ पे ये बोला जा रहा है सेंटर को आप बोल सकते हैं जो हम लोगों का अथॉरिटीज़ है, मतलब MHRD, human resource development ministry and आपका जो ugc मतलब university grant commission, दोनों की तरफ से ये बोला गया है कि ugc guideline डेफिनेटली आपको चेक करना चाहिए। जैसे कि दिल्ली गवर्नमेंट से अनाउंस किया गया है कि फाइनल ईयर एग्जाम वो लोग इस टाइम के अंदर नहीं लेंगे, ugc को रिविजिट करने के लिए अपना गाइडलाइन यहाँ पे बोला जा रहा है। महाराष्ट्र के जो higher education and technical minister है मनीष सिसोदिया, उनके तरफ से ये बोला जा रहा है, जो कि मैंने कम्युनिटी टैब में दिया था और वहां पे आप लोग बहुत इसको रिस्पॉन्स दे रहे हैं, मुझे अच्छा लगा। तो ये वीडियो कैसा लगा नीचे, आज बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दिया, तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके डेफिनेटली बताना। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लेना, वीडियो अच्छा लगा तो कर देना लाइक एंड शेयर। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।